ओम शांति। अव्यक्त बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली दस नौ दो हजार तेईस, रिवाइज डेट चार बारह उन्नीस सौ पचानवे। यथार्थ निश्चय के फाउंडेशन द्वारा संपूर्ण पवित्रता को धारण करो। आज बाप दादा देश विदेश चारों ओर के नए नए बच्चों को देख रहे हैं, चाहे मधुबन में साकार रूप में आए हो, चाहे आकार रूप में अपने अपने सेवा स्थान में आए हुए हैं, तो नयो नयो को देख बाप दादा सभी के निश्चय को देख रहे हैं, क्योंकि निश्चय इस ब्राह्मण जीवन के संपन्नता का फाउंडेशन है और फाउंडेशन मजबूत है तो सहज और तीव्र गति से संपूर्णता तक पहुंचना निश्चित है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, जो यथार्थ निश्चय है कि मैं परमात्मा बाप का बन गया, स्वयं को भी आत्म स्वरूप में जानना, मानना, चलना और बाप को भी जो है वैसे जानना, ये है यथार्थ निश्चय। दूसरी पॉइंट, दूसरा निश्चय है योग थोड़ा योग द्वारा थोड़े समय के लिए अशांति से शांति का अनुभव करते हैं और स्थान का शक्तिशाली शांत वायुमंडल आकर्षित करता है। तीसरी पॉइंट, दूसरे या तीसरे नंबर का निश्चय है तो धीरे धीरे जो शुरू की खुशी, शुरू का जोश है, उसमें फर्क आ जाता है। चौथी पॉइंट, इस सीजन में नए नए बहुत आए हैं और चांस भी मिला है, यह तो बहुत अच्छा है। बाप दादा को भी नए नए बच्चों को देख खुशी होती है कि ये फिर से अपने परिवार में पहुंच गए। पांचवी पॉइंट, बाप साथ है तो बाप की पहली पहली जो महिमा करते हो कि वो सर्वशक्तिमान है, ये मानते हो या सिर्फ जानते हो? तो जब सर्वशक्तिमान बाप साथ है तो सर्वशक्तिमान के आगे अपवित्रता आ सकती है? नहीं आ सकती। छठवीं पॉइंट, पहले जैसा नशा अभी नहीं है। पहले बहुत अच्छा था, पहले अवस्था बड़ी अच्छी थी, अभी पता नहीं क्या हो गया। माया चोर गेट से आई, ये है पता, ये नहीं कहो पता नहीं। सातवीं पॉइंट।
टीचर को भी आता है टीचर को क्या चाहिए। सेंटर अच्छा हो, कपड़े भल कैसे भी हो, लेकिन सेंटर थोड़ा रहने लायक तो अच्छा हो और जो साथी हो वो अच्छे हो, स्टूडेंट अच्छे हो, बाबा के भंडारी अच्छी हो। अगर अच्छा स्टूडेंट चेंज हो जाए तो दिल थोड़ा धड़कती है। सर्वशक्तिमान साथ है तो बाप किसी ना किसी को निमित्त बना ही देगा। पॉइंट। तो मुख्य बात जो यथार्थ निश्चय है उसको पक्का करो। कहने में तो कह देते हो मैं आत्मा हूँ और बाप सर्वशक्तिमान है, लेकिन प्रैक्टिकल में कर्म में आना चाहिए। बाप सर्वशक्तिमान है लेकिन मेरे को माया हिला रही है। आपका बाप सर्वशक्तिमान है क्योंकि उससे ऊपर तो कोई है ही नहीं। नवीं पॉइंट। कई कहते हैं ज्ञान योग बहुत अच्छा लगता है। अच्छा है वो तो ठीक है, लेकिन कर्म में लाते हो। ज्ञान माना आत्मा परमात्मा ड्रामा, यह कहना नहीं। ज्ञान का अर्थ है समझ। समझदार जैसा समय होता है वैसे समझदारी से सदा सफल होता है। दसवीं पॉइंट। तो नए नए क्या करेंगे? अपने निश्चय को और पक्का करना, नहीं तो फिर क्या होता है। दो साल चलेंगे, तीन साल चलेंगे, फिर वापस पुरानी दुनिया में चले जाएंगे। अच्छा वरदान, अपनेपन के अधिकार की अनुभूति द्वारा अधीनता को समाप्त करने वाले सर्व अधिकारी भव। स्लोगन है आज का, अपने संस्कार व गुणों को सर्व के साथ मिलाकर चलना, यही विशेष आत्माओं की विशेषता है। ओम शांति।